इसका चार देखो, चार नमर भी देख लो, माल लेते हैं, मैं यहाँ पे माल लिया, y बराबर में, x प्लस 1 का पावर 3 बाई 2, into में log x, और बटा में x क्यूब साइन x, चलिए लिखेंगे, taking log बोथ साइट, taking log बोथ साइट, दोनों तरफ log लेते हैं, तो log y बराबर में हो जाएगा, log x प्लस 1 का पावर 3 बाई 2, into में log x, और बटा में x क्यूब साइन x, तो डिवाइड में हैं, तो माइनस में चला जागा पहले तो, तो यहाँ हो जाएगा, log y बराबर में, log x प्लस 1, x प्लस 1 का पावर 3 बाई 2, into log x minus, log x cube into में sin x, ऐसे कर सकते हैं, चलिए, अब अगले step में देखो, ठीक है, अब देखो, यहाँ पे into में है, तो इसे हम लोग माइनस में कर सकते हैं, log y बराबर में, सॉरी, प्लस में कर सकते हैं, log x प्लस 1 का पावर 3 बाई 2, और प्लस में, log log x, log log x, minus, यहाँ ब्रेकट देते हैं, क्योंकि अंदर sin बदलना पड़ेगा, log x cube प्लस log sin x, ठीक है, चलिए, अब अगला step देखते हैं, log y बराबर में, क्या हो जाएगा, पावर नीचुत रगा न, 3 by 2, log x प्लस 1, ठीक है, प्लस log log x, चलिए, minus, पावर नीचुत रगा, 3 log x, और minus log sin x, ठीक है, अब इसको डिफ्रेंशियेट कर, डिफ्रेंशियेटिंग, with respect to x, 1 by y, इन्टू में, dy by dx, बराबर, 3 by 2, इन्टू, 1 by x, प्लस 1, log x का, और x का, 1, 1 का, 0, चलिए, प्लस, यहां भी, 1 by log x, इन्टू, log x का, फिर क्या करेंगे, 1 by x, minus, 3, इन्टू में, 1 by x, minus, 1 by sin x, और sin का हो गया, cos, y को उधर ले जाकर, multiply करो, और y का value भी रख दो, उधर जाकर, multiply करेगा, और y का value रख दे रहा हूँ, तो y का value है, आपके पास, x plus 1 का, पावर, 3 by 2, इन्टू में, log x, और बटा में, क्या था, जी, x cube sin x, यही था, चलिए, और यह आपका आजाएगा, 3 by 2, इन्टू में, x plus 1, plus 1 by x, log x, इसको लिख देते हैं, अच्छा, और minus का 3 by x, और minus cos, बटा sin, cot x, चलिए, यही आपका answer हो गया, चलते हैं, next question पर, यह अगला question,